दर्शकों आपके सामने फिर से हर्श्या गुंदिला बेल्जों टीवी की तरफ से एक नए कंडिस्टंट के साथ जिनका नाम है दुर्गेश्वर पाठव तो मिस्टर दुर्गेश्वर पाठव आपके बारे में बताएं दोस्तों कल रात की बात है तीज बारिश, काली रात और पेट में जैसे चुए डावर बहुत भूठ लगी हुई थी मैंने जैसे ही कीचन में गया अच्छा मैंने फ्रीज से कुछ हीटेबल्स निकालें आण के बिए मकंण आण कोलरिंगं lihat मैं अंडे डाखी नहीं नहीं निकालें और हमारी remain पार्टनर हम गये अनदर अंधर हम लोगों ने असाव मेरे दोस्तों ने भी मेरे रूम पार्टनर को बीद हम लोगों को गरनकरना स्टाट किया हाँ सभी लोग खाने बैठें, सभी लोग एकठा बैठें और सभी लोग उने ब्रेट का पहला निवाला जैसे ही मुँ में लेने ही वाले थे, अचानक रूम के खिड़की से एक आवाज, एक बढ़ा सा चेहरा अंदर आते हुए, ठहरो, हम लोग सहम गये, दर से धरकन कापने हाथ में धरा ही धरा, सभी लोग सोचने लगे, यह आवाज कैसी थी, अचानक धुंद, यह धुमा, और फिर अचानक दरवाजे से खट-खट की आवाज, खट-खट, खट-खट, सभी लोग की धरकने बन, पूरे रूम में सन्नाटा सा चा गया, उसके बाद, उसके बाद, उसके बाद, मेरी नीद खुलने, तो यह क्या बता है आपने दर्शेगो को, क्या था यह, यह मेरा सपना था, तो दर्शेगो, दुर्गेश्वर पाठक ने, अपना सपना, बेल्जो टीवी के, रियालिटी शो के लिए, नरेट किया, आपके सामने, तो इसी प्रकार, यद आपके पास, कोई इनक्रेडिबल सपने हो, तो जरूर आए, और बेल्जो टीवी के, ओडिशन में, अपना सपना, पेश कीजिए, बेल्जो टीवी का, कॉंटेक्ट, इस प्रकार किया जाएगा, सबसे पहले, गूगल प्ले स्टोर में, जाके, आप एप्लिकेशन को, जीमेल डाट कोम, और मेरा इमेल आइडी भी आप कॉंटेक्ट कर सकते हैं, हर्शा गुंटला एकदर एट जीमेल डाट कोम